चलिए देखो बच्चों, आज हम सीखेंगे हिस्से आज़ा की पहचान, इंट्रोडक्शन ऑफ सेंसरी ऑर्गन्स, यानी हमारे जिस्म के एहसास होने वाले आज़ा। सबसे पहले हम देखते हैं आइज़। आइज़ मीन्स आँखें। आँख का काम क्या है कि देखना। और ये है नोज़। नोज़ मीन्स नाक। नाक का काम ये है कि सूंघना। और ये क्या है? ईयर। ईयर मीन्स कान। कान से हम सुनते हैं। और ये देखिए टंग। टंग मीन्स ज़ुबान। ज़ुबान का काम होता है कि कौन से टेस्ट चखना कि वो तीखा है मीठा है, ये हमें ज़ुबान से पता चलता है। और ये क्या है? स्किन। स्किन मीन्स जिल्द। जिल्द हमें ये एहसास दिलाती है कि हमें आ, किसी क्या चाहे सुई चुभी हो या मच्छर या चूंटी ने काटा हो, ये हमें स्किन से पता चलता है। चलिए अब इसके बाद हम देखते हैं हमारे काम पहचानो, आइडेंटिफाई our work. ये देखिए यहाँ क्या बताया जा रहा है कि ज़ुबान यानी टंग। टंग का काम है कि टेस्ट चखना, जैसे कि ये फ्रूट को इसकी जोड़ी लगाया हुआ है। अब उसके बाद हम देखेंगे कि ईयर। ईयर का काम क्या है कि सुनना, ये ऐसा। और ये देखिए आइज। आइज से क्या करते हैं हम? देखते हैं। यहाँ पर एक लड़की दूरबीन से देख रही है यहाँ पर। और ये है नोज। नोज से हम क्या करते हैं? कौन सा भी चीज़ सूंघते हैं। तो यहाँ पर एक लड़की खुशबू सूंघ रही है, जैसे कि यहाँ पर। ओके, आया समझ में? ठीक है, जज़ाकल्लाह।